चार दिन से गायब का मिला शब, पुलिस कारिवाई करती तो बच सकती थी जान, बाड़ी धौलपूर से दुखत खबर, कसबा के मध्य इस्तित, होद के तालाब में मिला शब, मिलने से हडकंप मच गया, घर से चार दिन से गायब बताया जा रहा है मृतक, परिवार को हत्या की आशंका है, गायब होने के बाद पुलिस को भी दी थी जानकारी, लेकिन नकारा पुलिस ने सूचना पर भी नहीं की कोई कारिवाही, शहर के चेतन नगर निवासी हैं मृतक जनक सिंग कुश्वा, मृतक को कुछ लोग लेकर गए थी अपने साथ, इसके बाद नहीं पह मौचा था घर, जमीन जायदात से जुड़ा बताया, जा रहा है मामला, पुलिस ने शब को कबजे में लेकर मोर्चरी में रखवाया, लोगों में चर्चा है के समय रहते, अगर पुलिस कारिवाई करती, तो इस वक्ति की जान बचाई जा सकती थी, बाड़ी से प्रमोद म रहीम, निवासी लुधिहात पुरा राठ, जिला हमिरपुर, उत्तर प्रदेश ने थाना राजा खिड़ा में एक लिखे तहरीर दे कर, बताया था कि मेरी पुत्री शेहनाच को दिनाग 25 फरवरी के मदिरातरी को कुछ लोग बहला फुसला कर ले गए, दो-चार दिन तला शेहनाच के मा बाप अपने को ठगासा मैसूस कर रहे हैं, लेकिन गुमशुदा बच्ची का पुलिस द्वारा अभी तक कोई सुराग नहीं लगा पाई, पीर बक्स उसकी पतनी जन्नत ने बताया कि भट्टे पर हमको केवल कार करने के लिए कहा जाता है, आप तो कार कीज आपकी बच्ची आजाएगी, पीर बक्स ने वह शेहनाच की मा जन्नत ने बताया कि वह फोन पर मेरी बच्ची से सतवीर कहता था, कि आप तो मेरे साथ शादी कर लो, मैं आपको भट्टे की मालकित बना दूंगा, शेहनाच की मा ने बताया कि हमसे कहा जाता है, कि तुम त पुलिस के बढ़ते दवाब के चलते इनामी बदमासों ने किया नियायले में समधपड राजा खेडा की प्रमुक खबर जिला पुलिस अधिक्षक शिवराच मीडा के निर्देशन में जिले भर में अपरादियों के खिलाप भारी दवाब बनाया हुआ है जिसके चलते 28 अक हत्या में शामिल सभी आरोपी गरफतार कर लिये गए थे दो व्यक्ति छुपते फिर रहे थे इन दोनों पर ही जिला पुलिस अधिक्षक ने तीन-तीन हजार का इनाम घोसित किया था रामवतार पुत्र राजा राम एबं रमाकांत पुत्र राजा राम दोनों भाईयों को नया लेके मैं समर्पण की बाद राजा खेड़ा पुलिस ने अपने कबजे में ले लिया है आईएब डब्लुजे पत्रकार संग जिला अध्यक्ष का चुनाव दो अप्रेल को होगा धौलपुर की प्रमुक खबर आईएब डब्लुजे भरती पत्रकार संग की बैठक में नेने लिया गया कि जिला अध्यक्ष का चुनाव सीग्र करवाया जाएगा इसके लिए सदस्यों के सुझाव वा सर्वसम्मत्य से निर्णे लिया गया है कि दो अप्रेल को दो पहर दो बजे जिला अध्यक्ष का चुनाव सीग्लोवल इसकुल में किया जाएगा सर्वसम्मत्य से वरिष्ट पत्रकार इंद्रेश शर्मा एवं पत्रकार रनीश दिवारी को चुनाव अध्यकारी निक्त किया गया चुनाव अध्यकारियों ने बताया कि दो अप्रेल को होने वाले चुनाव कारिक्रम में आईएफ डबलू जे का परिचे पत्र साथ में लाना अनिवारे हो अनिथा चुनाव कार में भागीदारी नहीं हो सकेगी जिला अध्यक्ष का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ती अपना नामांकन पर दो आईएफ डबलू जे सतलस्यों का रस्तावक बनाना एवं साथ में आईएफ डबलू जे का परिचे पत्र लगाना भी अनिवारे होगा चुनाव अध्यकारी इंद्रे शर्मा ने बताया कि समय का पालन करना सभी माननी सत्यों के लिए अनिवार है और किसी जानकारी के लिए दोनों चुनाव अध्यकारियों से व्यक्तिगत संपर किया जा सकता है वियो रुपोर्ट वीवियन राजिस्थान जिला अद्यक्ष का चुनाव हमें फिर से कराना था ले आजा हमने बोव अपरेल को जिला अद्यक्ष आईएफ डब्मुजे फुलकुर साका का चुनाव कराने का निड़ने लिया है उसमें निड़दारिस समय पर जो भी छुप में वो पदार है जिससे चुनाव संपन इमा समय पर जगे पर पदार है और अपना वोट के इसे हम अच्छा जिलाटेस चुन सकते हैं धन्यबाद सैंपो महाविद्याले का पुरुसकार वित्रण समारो संपन सैंपो की प्रमुक खबर राजकी महाविद्याले सैंपो का वार्सक पुरुसकार वित्रण समारो आज बाड़ी पंचय समती के प्रधान अजय मलिंगा के मुखे आथित्य में संपन हुआ कारिक्रम के प्रारंभ में मा सरस्वती के चित्र के आगे दीप प्रजुलित कर एवं मालियारपन कर किया गया सरस्वती वंदना कुमारी जोती कुमारी डॉली के द्वारा गाई गई इसके पश्चात कारिक्रम में पधारे हुए मुखे अथित्य अजय मलिंगा प्रधान पंचय समिती बाड़ी डॉक्टर इंदू प्रकास पूर्व प्राचार को महाविद्याले के प्राचारे डॉक सरस्वती विधाय गिर्रा सिंग मलिंगा की विशेश प्रयासों के फल सरूप हुई आज ये महाविद्याले राजकी प्राक्मिक विध्याले के तीन कक्षा कक्षों में संचालित हो रहा है वर्तमान में 550 से अधिक छात्र चात्राय नियमित रूप से अध्यन रत हैं महाव प्रतिक चिन एवं प्रमाल पत्र दे कर सम्मानित किया गया अजे मलिंगा ने चात्रों को सम्मूधित करते हुए कहा कि आगामी परिख्षा के लिए बधाई दी और विविन खेलो वह संस्कृतिक प्रतियोगताओं में विजेता चात्रों को बधाई दी उन्होंने अपने हुआ तन मन धन से माविध्याले की पूरी मदद करेंगे विशिष्ट अतिती माविध्याले की पूरू प्राचाल डॉक्टर इंदू प्रकाश शिंग ने कहा कि उनका परिख्षा परिणाम बहुत ही उच्च पोटी का है आज मुख्य रूप से गतवर्स के परिख्षा प पपी सनी मंडेलिया अभिशेक परमार सोम्या प्रभा नीतु परमार एवं संस्कृतिक प्रतियोगताओं में सोम्या प्रभा वीनेश शिवानी चंचल गर्ग प्रिया डॉली नेहा कुमारी को सम्मानित किया गया कारिक्रम का संचालन देविंद्र सिंग कश्यप सहयक के द्वारा किया गया आज के कारिक्रम में श्रीमती, रंजना सिंगल, अत्रिक्त प्रशासनिक अधिकारी, निर्मन सिंग, गुर्जर, कनिष्ट सहयक, वीरु, डॉक्टर जावेद खान, गेस्ट फैकल्टी, मुकेश चन, गेस्ट फैकल्टी, गौरभ परमार, शैले मंडेलिया, सौरभ, धीरेंद्र एवं सेकणों की संख्या में आने चात्र चात्राय उपसित रहे राजिस्थान टरडिशनल कराटे प्रत्योगता में भरतपुर के बच्चों ने भी जीते पदक, भरतपुर की प्रमुक खबर राजिस्थान टरडिशनल कराटे एस्वोसियेशन के बैनर तले, पुसकर अजमेर के दो दिवसिये, राजिस्थान इस्टेट कराटे चेंपियंशिप प्रत्योगता आयुजित हुई, समारू के मुख्य अतिति अजमेर सांसत, भागियत चोधरी व अध्यक्षता, पुसक पुर आदि विशिष्ट अतिती के रूप में मौजूद थे, भागियों कराटे एस्वोसियेशन के सचिव पियूस जैशंकर टाइगर ने बताया कि उपस्ते सभी मंचाशीन अतितियों ने, जैशंकर टाइगर जुरो कराटे कलब भागियों को पदक एवं प्रसस्ति पत पत्र देकर प्रुस्कित किया, जिसमें काता प्रतियोगता में रामिया शर्मा को स्वन पदक, आदित्य सिंग काशी पदक, एस्वरे शर्मा काशी पदक, जैगरती जैन काशी पदक प्राप्त किये, एवं कुमीते प्रतियोगता में रामिया शर्मा को रजत पदक, तनु प्रतियोगता में इस्थान प्राप्त करने वाले खिलाडी राश्ट्रिय कराटे चेंपिन्शिप में राजिस्थान का प्रत्मिद्थु करेंगे। तूर्ना मेंट में प्रदेश के विविने जिलों के करिब 300 खिलाडियों ने भाग लिया। कारिक्रम के अंत में कराटे के राष्ट्रिय महा सचिव रजनीश चोधरी एवं राजिस्तान सचिव प्रदीव वर्माने महिला प्रसिक्षक दीप्ती शर्मा एवं प्रसिक्षक पियूस जैशंकर टाइगर को ओफिशल शील्ड दे का सम्मानित किया वीवी एन भरगपुर सर पंच एवं ग्राम विकास अधिकारियों का दो दिवस्य प्रसिक्षन सम्ppen राजा खिडा की प्रमुक खबर पंच्य सम्ती के अंतर्गत आने वाली समस्त ग्राम पंचायतों के ग्राम विकास अधिकारी गण एवं सरपंच गण का दो दिवसीय पसिक्षन पंचाई समती राजा खिड़ा के सभागार में आज समापन हुआ इस अपसर पर विकास अधिकारी राके सिंगल ने कहा कि सरपंच अपने अधिकार और करतबे भले भाती समझें और उनका निर्वहन करें और जनता जनारदन को अधिक से अधिक योजना का लाब पहुंचाएं राजसंधर व्यक्ति प्रमोद कुमाश शर्मा ने केंद्र एवं राजसरकार की योजनाओं की पात्रता एवं नियमों की जानकारी विस्तार पूर्वक साजह की सहायक विकास अधिकारी रामदीन गुर्जर महावीर त्यागी जीब चोहान ने कई महत्तपून जानकारिया दी अंत में राजसंधर व्यक्ति प्रमोद कुमाश शर्मा ने सभी पधारे हुए सरपंच गण ग्रामविकास अधिकारीयों का आभार एवं धन्यवाद किया साथ ही 31 मार्च को 35 सभागार में वाड़ पंचों की एक दिवसी प्रस्रिक्षन का आयोजन होगा इस अपसर पर सरपंच गण एवं ग्रामविकास अधिकारी गण उपस्तित रहे राजाखेडा से बुद्धिसिंग उधनियागी रिपोर्ट धोलपूर 30 मार्च इस्थानी जवाहर नवोदे विध्याले में माननी जिला कलेक्टर महोदे के मार्ग दरसन में परिक्षा पे चर्चा एक जन आंदूलन तनाम मुक्त परिक्षा परिकारिशाला का आयोजन प्राचारे केलाश प्रषाद मीना की अध्यक्षता में बुद परिक्षा पे चर्चा एक जन आंदूलन है जिसमें पंजीकरत लगबक 15 लाग विध्यारती उनके अभिवावक एवं सिक्षक एक अप्रेल को प्राते 11 बजे आयोजित होने वाले कारिक्रम में भाग लेकर माननी प्रधानमंत्री जी से सीधे समबात करेंगे नोडल अधिकारी प्राचारी मीना ने सभी से अपील की है कि दूरदरसन, डीडी नेशनल, डीडी न्यूच, डीडी इंडिया, रेडियो चैनल, टीवी चैनलों, डेचल मीडिया पर, एडू मिनोफ, इंडिया के ट्यूट अफ चैनल पर सीधा प्रसारित किया जाएगा ज जिसको हम सभी को देखना जरूरी है, जिससे परिक्षा को लेकर विध्यारतियों के तनाव एवं भय को कम किया जा सके। इसका नाम रोशन करें। उप राचार हुपेंदर शर्मा ने कहा कि प्रधान मंतरी विगत पांच वर्सों से विध्यारतियों के तनाव को कम करने का प्रयास कर रहे हैं। कारिक्रम में अंजनी कुमार गुपता एवं मुकेस करदम ने भी अपने विचार व्यक्त किये। कारिक्रम में गजन्र सिंग गौर, कमलेश कुमार, विमलेश भासकर, कालू राम मीना, राजकुमार पाराशर, प्रग्या चेवहान, खेमराज मीना, सहित बड़ी संख्या में लोग मौझुद रहे हैं। तर लोग में लोग माझुद रहे हैं। झाल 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 झाल